सुधांशु से नाराज चल रही थी चांदनी, बातचीत भी बंद थी, अनबोला था, जैसा अक्सर प्रेमी प्रेमिका में हो जाता है। ऐसे मामलों में या तो सुलह हो जाती है या फिर ब्रेकअप। लेकिन सुधांशु ने चांदनी और उसके परिवार के साथ जो किया वो दहला देगा आपको।
लड़की के साथ उसका प्रेम प्रसंग था, बातचीत होती थी। अभी कुछ दिनों से बातचीत बंद थी।
छपरा के रसूलपुर थाने का धानाडीह गांव, जहां रहने वाली चांदनी कुमारी सुधांशु उर्फ रोशन से प्यार करती थी, लेकिन दोनों के दौरान पिछले कुछ दिनों से अनबोला चल रहा था। चांदनी फोन नहीं उठा रही थी। ऐसे में सुधांशु अपने दोस्त के साथ मंगलवार 16 जुलाई की रात चांदनी के घर पहुंचा। रात बहुत हो गई थी। चांदनी के पिता तारकेश्वर सिंह और मां अपनी दोनों बेटियों को लेकर ऊपर छत पर सोए हुए थे। ऐसे में छिपते छिपाते सुधांशु चांदनी से मिलने में तो कामयाब रहा, लेकिन दोनों के बीच तनाजा कुछ ज्यादा ही बढ़ गया। हालात ये हुए कि दोनों झगड़ पड़े और फिर सुधांशु ने आव देखा ना ताव, उसने अपने साथ लाए चाकू से चांदनी पर ताबड़तोड़ वार करने शुरू कर दिए। पिता की नींद खुल गई, उन्होंने रोका तो गुस्से में पागल सुधांशु ने तारकेश्वर पर भी हमला कर दिया। इतना ही नहीं, उसने चांदनी की बहन आभा कुमारी को भी निशाना बनाया, उसे भी चाकुओं से गोद डाला। चांदनी की मां चीख रही थी। हैवान बन चुका सुधांशु उनकी तरफ दौड़ा और हमला कर दिया। बेटी के सनकी आशिक के वार से वो भी बुरी तरह जख्मी हुई, लेकिन जैसे तैसे भागकर अपनी जान बचाई। चाकू के जबरदस्त हमले से नाबालिग चांदनी, उसके पिता तारकेश्वर और बहन आभा की मौके पर ही मौत हो गई, जबकि मां घायल है। इस ट्रिपल मर्डर से दहल गया है सारण जिला। खबर मिलते ही पुलिस ने आरोपी सुधांशु और उसके दोस्त अंकित कुमार की तलाश शुरू की। जल्द ही दोनों भी पुलिस की गिरफ्त में आ चुके हैं। घटना के संबंध में चांदनी की मां शोभा देवी ने बताया है कि उनके परिवार को पहले से ही लगातार इस तरह की घटना करने की धमकी दी जा रही थी। जब मेरी नाबालिग लड़की आरोपी से बात नहीं कर रही थी, तब लड़के ने कहा था कि अगर बात नहीं करोगी तो कहीं का नहीं छोड़ूंगा, मां बाप और पिता भाई सबको मार दूंगा। और आखिर उसने वही किया।
धानाडीह करके एक रसूलपुर थाने में गांव है, जहां पर ऐसी घटना रात में घटित होने की सूचना आई, जिस पर त्वरित कार्रवाई करते हुए पुलिस ने दो आरोपियों को गिरफ्तार कर लिया है, जो इसमें मुख्य अभियुक्त हैं। जो मृतका की मां है उसके बयान के आधार पर जो है कार्रवाई हुई है और आरोपियों ने अपना जुर्म भी स्वीकार कर लिया है। उनकी निशानदेही पर हम लोगों ने चाकू बरामद किया है, कपड़े जो उनके खून से सने हुए थे वो भी हम लोगों ने बरामद कर लिया है। इसके अलावा उनके हाथ पर चोट के निशान हैं, उनके पैरों पर खून के छींटे हैं। तो ये सारी चीज़ें जो है हम लोगों ने बरामद कर ली है और तत्काल जो है उसकी मां का इलाज करवाया जा रहा है और जो उसके पिताजी और दो बेटियां हैं उनका पोस्टमार्टम कराया जा रहा है।
क्या कारण है?
अभी तक जो स्पष्ट रूप से जानकारी मिली है उसमें प्रेम प्रसंग की बात आ रही है। लड़की के साथ उसका प्रेम प्रसंग था, बातचीत होती थी। अभी कुछ दिनों से बातचीत बंद थी, जिसको लेकर युवक क्षुब्ध था और उसी सिलसिले में इस घटना को अंजाम दिया गया।